ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज़ रात आठ बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर सुन सकते हैं।
सनीचर नौ नवंबर के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। Pakistan के शहर क्वेटा के रेलवे स्टेशन पर धमाका, कम अज कम 25 अफराद हलाक, छियालीस जख्मी।
जख्मी? अच्छा।
डोनाल्ड ट्रंप को कत्ल करने की मुबैना ईरानी साजिश के इल्ज़ाम में अमेरिका में अफगान शहरी पर फर्द जुर्म आयद।
That Iranian plan, murder for hire plan targeting Donald Trump. We are getting some new information in from the Justice Department as is just unsealed a criminal charge today in a thwarted Iranian plot.
Pakistan की वफाकी हुकूमत का सर्दियों में बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर छब्बीस रुपए फी यूनिट तक रिलीफ देने का ऐलान।
सर्दियों के तीन माह यानी दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर बिजली सहूलत पैकेज देने का फैसला किया है।
Pakistan में सांस लेने की जंग, मगर बीजिंग और लंदन ने बदतरीन स्मॉग के मसले का हल कैसे निकाला था?
Do you know the recent air quality in Pakistan's Lahore? 1900. This is a historic high, an AQI of 1900. Lahore has become the most polluted city on earth. Hundreds of people have been hospitalized. So what is Pakistan doing about it?
सवाबी में पीटीआई का जलसा, अली अमीन गंडापुर इमरान खान की हिदायत पर अगले लाए अमल का ऐलान करेंगे।
ته چې په بام باندې ولاړه وې تا چاته کتل؟ ته چې په بام باندې ولاړه وې تا چاته کتل؟ خلک په ما په نظاره وو او ما تا ته کتل۔ आज अलामा इकबाल की योम पैदाइश है। वो अलामा इकबाल, वो अलामा इकबाल जिसने Pakistan का ख्वाब देखा था।
एम्स्टर्डम में इसराइली फुटबॉल शायकीन पर हमले। नीदरलैंड के बादशाह का कहना है हमें यहूद मुखालिफ रवैयों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। पंजाब पुलिस का राजनपुर के कच्चे में पुलिस मुकाबले में इश्तिहारी डाकू शाहिद लुंड की हलाकत का दावा। और बॉलीवुड अदाकार मिथुन चक्रवर्ती का मुस्लिम मुखालिफ बयान, क्या ये बराह रास्त कत्ल की धमकी है?
मैं होम मिनिस्टर साहब के सामने बोल रहा हूं, कुछ भी, कुछ भी के अंदर बहुत सारे मतलब छुपा हुआ है।
नौज़ाइदा बच्चे के पेट से बच्चा निकलने के Pakistan में एक से ज़्यादा वाकयात सामने आ चुके हैं। इस मेडिकल कंडीशन को क्या कहते हैं और ऐसा होता क्यों है?
क्या आप जानते हैं एक नौज़ायदा बच्चा पैदाइश के वक्त खुद अपने पेट में एक और बच्चा लेकर पैदा हो सकता है? जी हाँ, साइंटिफिकली ये मुमकिन है और ऐसा ही एक मामला Pakistan में 2023 में सामने भी आया था।
डॉक्टर अल्लामा इकबाल और ईमा का ताल्लुक, ये इश्क था या सादगी की इंतहा? ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के Sairbeen का हिस्सा है, मगर हमेशा की तरह सबसे पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। Pakistan के सूबा बलूचिस्तान के शहर क्वेटा में आज सुबह रेलवे स्टेशन पर होने वाले एक धमाके में 25 अफराद हलाक और 46 जख्मी हुए हैं। पुलिस सर्जन डॉक्टर आयशा फैज़ ने ZBC के मोहम्मद काजिम को बताया कि 25 अफराद की लाशें सिविल अस्पताल लाई गई हैं और हलाक होने वालों में एक खातून भी शामिल हैं। रेलवे स्टेशन पर सहाफ़ियों से बात करते हुए क्वेटा के एस एस पी ऑपरेशंस का कहना था कि आम अफराद के साथ साथ फौजी भी इस स्टेशन को नकलो हमल के लिए इस्तेमाल करते हैं और हलाकतों और जख्मियों में फौजी और सिविलियन दोनों शामिल हैं। उनका कहना था कि जख्मी होने वाले अफराद को सिविल अस्पताल क्वेटा के ट्रॉमा सेंटर में मुंतकिल किया गया है, जबकि धमाके की नौइयत का तयन करने के लिए तहकीकात शुरू कर दी गई हैं।
सुबह जब यहाँ पे लोग जमा थे और उसमें हर तरह के लोग थे, सरकारी और आम आवाम के जो बाकी भी जो मुसाफिर थे, यहाँ पे तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ की तादाद थी जो यहाँ पे जमा थे और यहाँ पे धमाका हुआ। इनिशियली हमने जो चीज़ का इन्वेस्टिगेट किया है, क्राइम सीन, ये सारा कुछ हमें इनिशियली लग रहा था कि शायद कोई खुदकुश होगा, लेकिन क्योंकि आवाम का इतना जमघटा और रश था इस जगह पे, मौके पे, तो मज़ीद हम इसका तयन कर रहे हैं कि इन एक्चुअली इसकी नौइयत थी क्या।
बलोच अस्करियत पसंद तंजीम बलोच लिबरेशन आर्मी यानी बी एल ए ने इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल की है। बी एल ए के तर्जुमान जुनैद बलोच ने मीडिया को जारी किए गए बयान में दावा किया है कि आज सुबह Quetta Railway Station में पाकिस्तानी फौज के एक दस्ते पर फिदाई हमला किया गया है। हमला बी एल ए की फिदाई यूनिट मजीद ब्रिगेड ने सरंजाम दिया, जिसकी तफसीलात जल्द मीडिया को जारी की जाएंगी। ताहाल पाकिस्तानी फौज की जानिब से इस वाक़े के हवाले से कोई बयान सामने नहीं आया है। याद रहे कि बलूचिस्तान में बी एल ए की जानिब से पाकिस्तानी फौज और उसकी तनसीबात को माजी में भी निशाना बनाया जाता रहा है, जिसमें 25 और 26 अगस्त की दरमियानी शब तहसील बेला में एफ सी कैंप पर होने वाला हमला भी शामिल है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने Quetta Railway Station पर धमाके की मजम्मत करते हुए वाक़े की तहकीकात का हुक्म दिया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना है कि ये वाक़या मासूम अफराद को निशाना बनाने का तसलसल है और दहशत गर्दों का हदफ अब आम मासूम अफराद, मजदूर बच्चे और ख़वातीन हैं। उनका कहना है कि मासूम अफराद को निशाना बनाने वाले दहशतगर्द काबिल रहम नहीं है। वज़ीर आला बलोचिस्तान का मजीद कहना है कि सूबे में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। मुतअद्दिद वाक़यात में मुलव्विस दहशतगर्द पकड़े जा चुके हैं और इस वाक़े में मुलव्विस दहशतगर्दों का पीछा करके उन्हें मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। एस एस पी ऑपरेशंस ने ZBC के मोहम्मद काजिम को बताया कि ये धमाका रेलवे स्टेशन में उस वक्त हुआ जब जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिर रेलगाड़ी के इंतजार में प्लेटफॉर्म पर मौजूद थे और उनमें से ज़्यादातर इस धमाके की जद में आए हैं। धमाके के सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि धमाके के वक्त प्लेटफॉर्म पर दर्जनों अफराद रेलगाड़ी के इंतजार में शेड के नीचे मौजूद हैं। अमरीकी हुकूमत ने एक अफगान शहरी पर डोनाल्ड ट्रंप के सदर मुंतखब होने से कबल उनके कत्ल की मुबैना ईरानी साजिश तैयार करने के इल्ज़ामात आयद किए हैं। महकमा इंसाफ ने जुमे को इक्यावन साल फरहाद शकीरी के खिलाफ फर्द जुर्म आयद किया है। फरहाद पर इल्ज़ाम है कि उन्हें ट्रंप को कत्ल करने का मंसूबा बनाने का काम सौंपा गया था। अमरीकी हुकूमत का कहना है कि शकीरी को गिरफ्तार नहीं किया गया और ख्याल किया जा रहा है कि वो ईरान में हैं।
That um, plan, that Iranian plan, murder for hire plan targeting Donald Trump. We are getting some new information in from the Justice Department as is just unsealed a criminal charge today in a thwarted Iranian plot to kill President-elect Donald Trump before this week's presidential election.
मैनहट्टन की अदालत में दायर की गई एक मुजरिमाना शिकायत में इस्तिगासा ने इल्ज़ाम लगाया है कि ईरान के पासदारान इनकलाब के एक एहलकार ने सितंबर में शकीरी को हदायत की थी कि वो ट्रंप की निगरानी और कत्ल का मंसूबा बनाएं।
A criminal complaint filed in federal court in Manhattan alleges that an unnamed official in Iran's Parliamentary Revolutionary Guard instructed a contact this past September to put together a plan to surveil and ultimately kill Donald Trump.
अमरीकी अटॉर्नी जनरल मेरिक गारलैंड ने एक बयान में कहा है कि महकमा इंसाफ ने ईरानी हुकूमत के एक एजेंट पर फर्द जुर्म आयद की है, जिसे ईरानी हुकूमत ने मुजरिमाना साथियों के नेटवर्क को चलाने की हिदायत की थी ताकि वो नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत अपने दीगर अहदाफ के कत्ल की साजिशों को अमली जामा पहना सकें। महकमा इंसाफ ने ईरान की नाकिद एक अमरीकी सहाफ़ी को कत्ल करने के लिए मुबैना तौर पर भर्ती किए गए दो दीगर अफराद पर भी फर्द जुर्म आयद किया है। महकमा इंसाफ ने दो दीगर अफराद की शिनाख्त उनचास साला कार्ल लेसल और छत्तीस साला जोनाथन लोड के नाम से की है। दोनों जुमेरात को न्यूयॉर्क के जनूबी जिला की अदालत में पेश हुए और मुकदमे की समाअत के दौरान उन्हें हिरासत में ले लिया गया है। Pakistan के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि वफाकी हुकूमत ने मौसम सरमा के लिए बिजली सहूलत पैकेज का ऐलान किया है, जिसके तहत सर्दियों के तीन माह दिसंबर ता फरवरी इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर बिजली की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी की जा रही है। बिजली सहूलत का इतलाक इस साल दिसंबर से अगले साल फरवरी तक के बिलों पर होगा। इस्लामाबाद में योम इकबाल के हवाले से मुनअकिदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि इस बिजली सहूलत पैकेज के तहत घरेलू सारफीन के लिए इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर फ्लैट रेट छब्बीस रुपये सात पैसे फ़ी यूनिट होगा। घरेलू सारफीन को मुख्तलिफ स्लैब्स में ग्यारह रुपये बयालीस पैसे से लेकर छब्बीस रुपये सात पैसे फ़ी यूनिट तक बचत होगी। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि इस पैकेज के तहत कमर्शियल सारफीन को मौसम सरमा के तीन माह के दौरान बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर तेरह रुपये छियालीस पैसे से लेकर बाईस रुपये फ़ी यूनिट बचत होगी, जो कि चौंतीस से सैंतालीस फीसद फ़ी यूनिट बनती है।
सर्दियों के तीन माह यानी दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर बिजली सहूलत पैकेज देने का फैसला किया है। ग्यारह रुपये बयालीस पैसे फी यूनिट से लेके छब्बीस रुपये फी यूनिट बिजली की बचत होगी। घरेलू सारफीन को सनतों के लिए पाँच इशारिया बहत्तर रुपये से लेकर पंद्रह रुपये फी यूनिट बचत होगी।
उन्होंने मजीद कहा कि इस पैकेज के नतीजे में बिजली की लागत में कमी से Pakistan में सनत का पहिया तेज़ होगा, ज़राअत हरी भरी होगी और कारोबार और बरामदात बढ़ाने में मदद मिलेगी और पैदावार में भी इजाफा होगा, जबकि मईशत मजीद मजबूत होगी। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि हुकूमती काविशों से मईशत इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। मईशत आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है। पॉलिसी रेट के साथ महंगाई में भी कमी हुई है। शरह सूद में कमी से मुआशी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी। इमदाद की बजाय तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे की पॉलिसी पर अमल पैरा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि शरह सूद के साथ महंगाई में भी कमी हुई है। पिछले साल जो महंगाई बत्तीस फीसद पर थी, आज छः इशारिया सात फीसद पर पहुँच गई है। Pakistan के सूबा पंजाब की पुलिस ने दावा किया है कि कच्चे के इलाके में रहीम यार खान और राजनपुर पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई में लुंड गैंग का सरगुना डाकू शाहिद लुंड हलाक हो गया है। पंजाब पुलिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि हुकूमत पंजाब ने डाकू शाहिद लुंड के सर की कीमत एक करोड़ रुपए मुकर्रर कर रखी थी। पंजाब पुलिस के बयान के मुताबिक डाकू शाहिद लुंड पुलिस एहलकारों की हलाकत, दहशत गर्दी, अगवा बराए तावान, पुलिस पर हमलों, कत्ल, डकैती जैसे अट्ठाईस से जायद संगीन मुकदमात में पुलिस को मतलूब एक इश्तिहारी था। पुलिस बयान में कहा गया है कि पुलिस मुकाबले में हलाक होने वाले डाकू शाहिद लुंड के खिलाफ रहीम यार खान और जिला राजनपुर के मुख्तलिफ थानों में कई मुकदमात दर्ज थे। पुलिस बयान के मुताबिक आई जी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ अहम तरीन कामयाबी पर रहीम यार खान और राजनपुर पुलिस को शाबाश देते हुए कहा है कि कच्चे के इलाके से दहशत गर्दों, डाकुओं, शरपसंद अनासर का खात्मा हमारा मिशन है। पुलिस बयान के मुताबिक रहीम यार खान और राजनपुर पुलिस गुज़िश्ता दो माह से इस ऑपरेशन पर काम कर रही थी और पुलिस ने बाकायदा मनसूबाबंदी, मुअस्सर हिकमत अमली के तहत अपना ये हदफ हासिल किया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अडियाला जेल में कैद इमरान खान का पैगाम देते हुए कहा कि साबिक वज़ीर आज़म नवंबर यानी रवां माह एहतजाज की काल देंगे। सवाबी में तहरीक इंसाफ के जलसे से खिताब करते हुए उनका कहना था कि मैं इमरान खान का पैगाम दे रहा हूँ और इमरान खान ने हुक्म दिया है कि नवंबर यानी इसी माह इमरान खान काल देगा और काल ये होगी कि जब घरों से निकलेंगे तो अगर हम घरों में ना पहुँचे तो जनाजे पढ़ लेना और हम तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक इमरान खान को रिहाई नहीं मिल जाती। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि तहरीक इंसाफ में फैसले का इख्तियार सिर्फ इमरान खान को है। इमरान खान का दिया हुआ हर हुक्म और फैसला कबूल करेंगे और अमल करेंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान सुन लो, तुम्हारी कौम फाइनल कॉल का इंतजार करेगी, चाहे जेलों में चले जाएं चाहे कब्रिस्तानों में चले जाएं, सब हलफ उठाओ। अली अमीन गंडापुर की तकरीर के दौरान शुरुका ने हाथ उठाकर ये हलफ लिया कि हम चाहे जेलों में चले जाएं चाहे मर जाएं, हम लड़ेंगे, मुकाबला करेंगे। जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता हम घर वापस नहीं आएंगे।
इमरान खान के अहकामात के मुताबिक जो हुक्म हमें मिलता है हम उसके पाबंद हैं और पाबंद रहेंगे। हम सभी हल्फ देते हैं हाथ उठाकर कि हम इमरान खान के हुक्म के पाबंद हैं और इंशाअल्लाह पाबंद रहेंगे और डटे रहेंगे, अपना हक लेने तक इंशाअल्लाह खड़े रहेंगे।
वज़ीर आला का मजीद कहना था कि तैयारी शुरू कर दो, सर पर चादर लेकर निकलना और जब इमरान खान पुकारेगा तो फिर हम वो हाल करेंगे कि तुम्हारी दास्तान भी ना रहेगी दास्तानों में। अली अमीन गंडापुर के खिताब के बाद पीटीआई का जलसा ख़त्म हो गया। इससे कबल तहरीक इंसाफ के सरबराह बैरिस्टर गौहर अली खान ने अपने खिताब में दावा किया है कि अवाम ने हुकूमती ज़ालिमाना कवानीन को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने ऐलान किया कि तहरीक इंसाफ अगले हफ्ते अदलिया को कंट्रोल करने वाले कवानीन को चैलेंज करेगी, जिसके लिए तैयारियां मुकम्मल हैं। पीटीआई के सरबराह का इशारा सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफे की तरफ था। उनका दावा है कि हालिया कानून साजी के जरिए ये खुद को एन आर ओ दे रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम खुद इमरान खान की रिहाई की तहरीक चलाएंगे और अदलिया के जरिए इमरान खान को रिहा करवाएंगे। Pakistan के सूबा पंजाब में अभी मौसम सरमा का बाकायदा आगाज़ तो नहीं हुआ, लेकिन फ़ज़ा इस कदर आलूदा हो चुकी है कि मालूम होता है कि जैसे हर तरफ धुंध छाई हुई है। सिर्फ लाहौर ही नहीं बल्कि मुल्तान, फैसलाबाद, कसूर समेत दीगर शहरों में सूरत हाल खासी परेशान कुन है और अक्सर शहरी सीने में जलन, सांस लेने में दुश्वारी और खांसी ज़ुकाम की शिकायत करते दिखाई देते हैं।
मोटरवे पुलिस की जानिब से नवंबर के आगाज़ में ही धुंध के बाइस मुख्तलिफ जगहों से मोटरवे को जुज़वी तौर पर बंद किया गया है। ऐसे में पंजाब और खसूसन लाहौर के वासी ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर इस मसले का कोई देर पा हल है भी या नहीं।
आप फैक्ट्रीज़ को नहीं पकड़ते हैं, आप इंडस्ट्रीज़ को नहीं पकड़ते हैं, आप धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को नहीं पकड़ते हैं। इन तमाम चीज़ों के ऊपर काबू पाए बगैर तालीमी इदारों को बंद कर देना ये कोई सोल्यूशन नहीं है। हाँ, हम ये बात भी समझते हैं कि बच्चों की जो सेहत है वो बहुत ज़रूरी है, ना सिर्फ बच्चे बल्कि बड़े भी इससे मुतासिर हो रहे हैं।
पंजाब हुकूमत ने सूबे के चार डिवीजन में पहली से बारहवीं जमात तक स्कूलों में तातीलात में सत्रह नवंबर तक तौसी कर दी है। इन चार डिवीजन में लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और गुजरांवाला शामिल हैं। इन इलाकों में मास्क पहनना भी लाजमी करार दिया गया है। सूबे भर में सरकारी और निजी दफातर में पचास फीसद स्टाफ को घर से काम करने का कहा गया है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन नाफिज करने की कोशिश की गई है और शहरियों को घर से गैर ज़रूरी ना निकलने की तनबीह भी की गई है। न सिर्फ पंजाब बल्कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जिसे मुल्क के पुरफजा शहरों में से एक समझा जाता है, यहाँ भी फ़ज़ाई आलूदगी में बतदरीज इजाफा हो रहा है। ताहम ये पहला मौका नहीं है जब स्मॉग के हवाले से पंजाब हुकूमत ने स्कूल बंद कर दिए हों, बल्कि सन दो हज़ार इक्कीस से हर साल यही मामूल रहा है और नवंबर और दिसंबर के महीनों में स्कूलों को बंद किया जाता रहा है। इस सब के दौरान जो सवाल हर किसी की जुबान पर है वो ये कि इस मसले का हल आखिर है क्या? क्या हर गुजरते साल के साथ इस हवाले से मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होता रहेगा? Pakistan में इस हवाले से एक आर्जी हल मसनूई बारिश को भी कहा गया और गुज़िश्ता बरस इसके लिए मुत्तहिदा अरब अमारात के इश्तराक से क्लाउड सीडिंग भी की गई थी। इस हवाले से पंजाब हुकूमत में वज़ीर माहौलियात मरियम औरंगज़ेब के मुताबिक हुकूमत की जानिब से फसलें जलाने के अमल को रोकने के लिए सुपर सीडर्स नामी मशीन मुतारिफ कराने का अमल शुरू किया गया है, जिसके ज़रिए फसल की कटाई और बीज बोने का अमल एक साथ हो सकेगा। ताहम ताहाल इस हवाले से हुकूमत की जानिब से मशीन की ख़रीदारी पर सब्सिडी दी गई है और ये मंसूबा अपने इब्तिदाई मराहिल में है। Pakistan वो पहला मुल्क नहीं है जहां स्मॉग का मसला इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गया है, बल्कि माजी में दो तरक्की याफ्ता ममालिक के दारुल हुकूमत भी स्मॉग की लपेट में रहे हैं और इससे निकलने में भी इन्हें बरसों लगे हैं। ये शहर बीजिंग और लंदन थे, जहां अब एयर क्वालिटी में गैर मामूली कमी वाक़ हुई है। बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन में उन्नीसवीं और बीसवीं सदी में मुतअद्दिद मरतबा स्मॉग शहर पर छा जाने के वाक़यात देखे गए। ये अमूमन उस वक्त होता जब लोग कोयला जलाकर घरों को गर्म रखने की कोशिश करते और शहर में मौजूद हैवी इंडस्ट्री में से मुख्तलिफ केमिकल्स फ़ज़ा में छोड़े जाते। सन उन्नीस में the great smog of London इन सब में से सबसे ज़्यादा मकबूल मौका था, जब चार रोज़ तक हद निगाह इतनी कम हो गई थी कि सिर्फ चंद फुट तक ही वाज़ेह दिखाई देता था। उस दौरान कुछ अंदाजों के मुताबिक दस हजार अफराद हलाक हुए थे। कहा जाता है कि स्मॉग ने जिंदगी को ऐसे मफलूज कर दिया था कि ये घरों और तहखानों में भी दाखिल हो गई थी और सिनेमा घरों में स्क्रीन्स नजर आना बंद हो गई थी। लंदन में इस वाक़े के बाद से हुकूमत की जानिब से मुतअद्दिद इकदामात किए गए, लेकिन सन उन्नीस सौ छप्पन में बरतानिया की पार्लिमान की जानिब से क्लीन एयर एक्ट पास किया गया, जिसमें सनती और घरों से निकलने वाले धुएं को कंट्रोल करने के लिए शहरों और कस्बों में स्मोक कंट्रोल एरियाज बनाए गए, जहां सिर्फ ऐसे ईंधन जलाए जाते जिनका धुआं कदरे कम होता है, और घरों के मालकान को सब्सिडी दी गई ताकि वो पायदार ईंधन पर मुंतकिल हो सकें। सन उन्नीस सौ अड़सठ में इस एक्ट में तौसी की गई और लंदन की एयर क्वालिटी में इसके बाद की दहाइयों में बेहतरी आने लगी। शहर की जानिब से अल्ट्रा लो एमिशन जोन मुतारिफ करवाए गए, जिनमें ज़्यादा धुआं फैलाने वाले व्हीकल्स पर भारी जुर्माने आयद किए गए। लंदन सिटी हॉल की जानिब से इस पॉलिसी के नफाज के छः माह बाद कहा गया कि फ़ज़ाई आलूदगी में एक तिहाई की कमी वाक़ हुई है। ताहम अब भी लंदन में फ़ज़ाई आलूदगी यूरोप के दीगर ममालिक के मुकाबले में ज़्यादा है। चीन में भी तेज़ी से होने वाली सनती तरक्की के बाइस फ़ज़ाई आलूदगी में बतदरीज इजाफा देखने को मिला। सन उन्नीस सौ अस्सी की दहाई के बाद से जब चीन में कोयले से चलने वाले पावर स्टेशन और गाड़ियों की खरीदारी में इजाफा हुआ तो चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में जहरीले केमिकल्स और फ़ज़ाई आलूदगी में बतदरीज इजाफा होने लगा। सन दो हज़ार चौदह में Shanghai academy of social sciences का कहना था कि शहर इंसानों के रहने के काबिल नहीं रहा क्योंकि यहाँ आलूदगी बहुत ज़्यादा है। तो फिर चीन ने इसका क्या हल निकाला? इसके लिए चीन को सालों की मेहनत करना पड़ी। अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट के मुताबिक सन 2013 से 2017 में चार साल के दरमियान बीजिंग में फ़ज़ा में ज़र्रात की शरह पैंतीस फीसद से कम होकर पच्चीस फीसद हो गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया के किसी और शहर ने ऐसी कामयाबी हासिल नहीं की। ताहम ये इसलिए था क्योंकि चीन ने जो इकदामात मुतारिफ करवाए वो सन उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद से दो दहाइयों तक मुख्तलिफ अशकाल में नाफिज किए जाते रहे। चीन की हुकूमत ने सनतों पर अखराज को बहुत कम करने के लिए मयार वज़ा किए, जदीद एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया और मजीद पब्लिक ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाया। चीन में गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाले ईंधन की क्वालिटी को भी बेहतर बनाया गया। बीजिंग ने ताहाल मुकम्मल तौर पर इस मसले को हल नहीं किया। शहर में अब भी फ़ज़ाई आलूदगी है और आमदो रफ्त के दौरान अक्सर अफराद मास्क का इस्तेमाल करते हुए दिखाई देते हैं।
सामीन, किसी नौ ज़ायदा बच्चे के पेट से बच्चा निकलने के Pakistan में एक से ज़्यादा वाक़यात सामने आ चुके हैं। इस मेडिकल कंडीशन को क्या कहते हैं और ऐसा होता क्यों है, सुनिए समरा फातिमा की ये खसूसी रिपोर्ट।
क्या आप जानते हैं एक नौज़ायदा बच्चा पैदाइश के वक्त खुद अपने पेट में एक और बच्चा लेकर पैदा हो सकता है? जी हाँ, साइंटिफिकली ये मुमकिन है और ऐसा ही एक मामला Pakistan में 2023 में सामने भी आया था। इस मेडिकल कंडीशन को कहते क्या हैं और ऐसा क्यों होता है, सुनिए आज बीबीसी रीड्स की इस किस्त में आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह Pakistan में इस बच्ची की जान बचाई गई। मैं हूं समरा फातिमा। तो जिस पाकिस्तानी बच्ची की हम बात कर रहे हैं वो एक माह की थी जब ये मसला शुरू हुआ और बज़ाहिर वो दर्द में रोती थी, चिल्लाती थी, लेकिन ज़ाहिर इतनी छोटी बच्ची कुछ बता सकती नहीं थी। वालिदैन बच्ची को मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास लेकर जाते थे। बच्ची रोती थी लेकिन किसी डॉक्टर के जहन में ये बात नहीं आती थी कि इसकी ऐसी भी वजह हो सकती है, क्योंकि ये काफ़ी नायाब केस था। कुछ अरसे बाद वालिदैन को लगा कि बच्ची का पेट भी फूल रहा है, लेकिन फिर भी किसी डॉक्टर का जहन इस तरफ नहीं गया। ये बात है Pakistan के सूबे पंजाब के शहर सादिकाबाद की, जहां एक नौ माह की बच्ची के पेट से एक सर्जन ने ऑपरेशन करके एक बच्चे को बाहर निकाला था। सर्जन के बकौल बच्ची के वालिदैन कई माह से मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास जाते रहे और मर्ज नायाब होने और तिब्बी सहूलियात के फुकदान की वजह से तशख़ीस नहीं हो सकी। बीबीसी से फ़ोन पर बात करते हुए बच्ची के वालिद आसिफ ने हमें बताया था कि उनकी बेटी एक माह की थी जब ये मसला पैदा हुआ। उनके बकौल हमें पता भी नहीं था कि क्या मसला है, लेकिन पेट फूल रहा था और हाथ लगाने पर सख्त मालूम होता था। आसिफ काश्तकारी करते हैं और माल मवेशी पाल कर गुजर बसर करते हैं। उन्होंने बताया कि वो तीन चार डॉक्टर्स के पास गए लेकिन मर्ज का इल्म हो नहीं सका। ऐसे में वो अपनी बेटी को लेकर assistant professor doctor Mushtaq Ahmed के पास पहुंचे, जो रहीम यार खान के शेख जैद अस्पताल में पीडियाट्रिक सर्जन हैं। ज़ाहिर है ये एक बहुत ही यूनिक केस था। तो डॉक्टर मुश्ताक अहमद ने बताया कि जब उन्होंने बच्ची का मुआयना किया तो उन्हें पेट में रसौली और पानी की थैली जैसी महसूस हुई और जब अल्ट्रासाउंड करवाया तो उसकी तस्दीक भी हो गई, लेकिन एब्सोल्यूट कंफर्मेशन के लिए एमआरआई करवाना होता है और वालिदैन के पास वसाइल कम थे और सादिकाबाद में ये सहूलत मौजूद भी नहीं थी। डॉक्टर मुश्ताक अहमद ने सर्जरी से रसौली निकालने का मशवरा दिया। उस वक्त उनके गुमान में भी नहीं था कि इस बच्ची के पेट में एक बच्चा मौजूद है। उनके बकौल ऑपरेशन के दौरान जब पेट खोला गया तो उसमें पानी की थैली भी थी और बच्चा भी था। डॉक्टर अहमद ने हमें बताया कि जिस तरह सात माह के प्री मैच्योर बच्चे की खसूसियात होती हैं, ये बिल्कुल वैसा ही था। चेहरे के अलावा पूरा जिस्म इंसानी था, क्योंकि चेहरा बाद में डेवलप होता है प्रेगनेंसी में। डॉक्टर मुश्ताक अहमद का कहना था कि ये बच्चा नुमा स्ट्रक्चर नौज़ायदा बच्ची की छोटी आंत से जुड़ा हुआ था और आंतों के दरमियान से खून ले रहा था।
हमें खतरा था कि बच्ची को नुकसान न हो जाए। डॉक्टर मुश्ताक अहमद ने यह भी बताया कि बच्ची का अपना वज़न साढ़े आठ किलो, जबकि पेट से निकाले जाने वाले बच्चे का वज़न दो किलो था। आइए अब आपको बताते हैं कि ये मर्ज आखिर है क्या और कैसे हो सकता है। ये याद रखिए कि Pakistan में इस नौइयत का ये पहला केस नहीं था। इससे पहले डॉक्टर मुश्ताक अहमद के बकौल वो ऐसे ही एक और केस को भी देख चुके थे। उन्होंने बताया कि रहीम यार खान में ऐसा एक केस हुआ था जिसमें पेट में मौजूद बच्चे के जिस्म के तमाम हिस्से अभी पूरी तरह मुकम्मल भी नहीं थे। तिब की दुनिया में इसको फीटस इन फीटो का नाम दिया जाता है, लेकिन इस टर्म और नज़रिए पर साइंस की दुनिया कम्प्लीटली मुत्तफिक नहीं है, यानी इस बारे में डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स और बिलीफ्स हैं। प्रोफेसर नदीम अख्तर Pakistan के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में Pakistan institute of medical sciences या पिम्स अस्पताल में पीडियाट्रिक सर्जरी के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं, जिन्होंने ऐसे केसेस पर काफ़ी तहकीक भी की है। उनका कहना है कि फीटस इन फीटो सुनकर आमतौर पर ऐसा लगता है कि इस मर्ज का हमल से ही ताल्लुक है, जो ज़रूरी नहीं है। उन्होंने कहा, एक बच्चा नुमा चीज़ पेट में पलती है, लेकिन कॉन्सेप्चुअली ये एक ट्यूमर या रसौली होती है। ये जिस मुकाम पर होता है उसी जगह पर रहता है, ज़्यादातर पेट के निचले हिस्से में। प्रोफेसर नदीम अख्तर के मुताबिक इस कैफियत का नाम फीटस इन फीटो इसलिए रखा गया क्योंकि फीटस में तीन तहें होती हैं और इस तरह के ट्यूमर में भी तीन तहें होती हैं। दूसरे कॉन्सेप्ट के तहत इसको ट्विन का नाम दिया जाता है, यानी कि दूसरा जुड़वा बच्चा जो कि पहले के पेट में डेवलप होने लगा। तो ये एक दूसरा नज़रिया है, लेकिन साइंटिफिकली ये भी साबित नहीं हो सका। इस तिब्बी नज़रिए के मुताबिक आम तौर पर ये ऐसे केसेस में होता है जब किसी खातून में जुड़वा बच्चे हों, लेकिन हमल के आगाज़ में ही एक बच्चा किसी वजह से दूसरे जुड़वा बच्चे से जुड़कर किसी न किसी हालत में बाकी रहता है, लेकिन जिंदा नहीं रहता। सन 2006 में एक ऐसा ही मुनफरिद केस इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में सामने आया था, जब एक दो माह की बच्ची के पेट से दो फीटस या मुर्दा बच्चे निकाले गए थे। और उस वक्त उस बच्ची का ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर ज़हीर अब्बासी ने इसे Pakistan का ऐसा पहला केस करार दिया था और बताया था कि बच्ची के पेट से दो जुड़वा बच्चे निकाले गए जो मर चुके थे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ऐसे केसेस किसी एक खास जेंडर से मुंसलिक नहीं होते हैं, लड़के या लड़की दोनों में ही हो सकते हैं। वालदैन को पता नहीं चलता और पेट के अंदर एक ट्यूमर पलता है जिसके बारे में उसी वक्त शक होता है जब बच्चे का पेट फूल जाता है। डॉक्टर मुश्ताक अहमद का कहना है कि ये दो मुख्तलिफ किस्म के केसेस होते हैं। एक वो जिनमें बच्चा निकलता है जिसके इंसानी खदोखाल नुमायां होते हैं, और दूसरा वो जिसमें ट्यूमर या सरतान निकलता है। और ऐसे केसेस में किसी मरीज़ के पेट से दांत या हड्डियां मिलती हैं, लेकिन इंसानी खदोखाल रखने वाला बच्चा नहीं होता और उसे टेराटोमा कहते हैं। तो इसकी वजह क्या है?
तिब की दुनिया में अब तक इस मर्ज़ की वजूहात मुकम्मल तौर पर तय नहीं की जा सकी हैं, ताहम इतना वाज़ेह है कि ये पैदाइशी मर्ज़ है जिसकी बर वक्त तशख़ीस मुश्किल तो है लेकिन उतनी ही ज़रूरी भी है। वैसे इस मर्ज़ की तशख़ीस मुश्किल क्यों है? डॉक्टर मुश्ताक अहमद के मुताबिक 10 से 15 लाख बच्चों में से कोई एक केस ऐसा होता है और इसीलिए इसकी तशख़ीस मुश्किल है और बहुत देर से होती है। प्रोफेसर नदीम अख्तर के मुताबिक एक वजह यह भी है कि ऐसे केसेस में अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन और एमआरआई करवा कर देखना ज़रूरी होता है कि पेट में क्या मसला है। उन्होंने बताया कि चंद दीगर टेस्ट भी किए जा सकते हैं, लेकिन इस बीमारी का हतमी हल ऑपरेशन के ज़रिए ही मुमकिन है। प्रोफेसर नदीम अख्तर का कहना है कि ऑपरेशन करके अगर इसे मुकम्मल तौर पर निकाल भी लिया जाए और इसका कोई हिस्सा जिस्म में बाकी न रहने दिया जाए, फिर भी इस रसौली का दोबारा से बन जाने का इम्कान ख़त्म नहीं होते हैं। अगर इसे बढ़ने दिया जाए और गैर ज़रूरी तौर पर तशख़ीस में वक्त लग जाए तो इसके बहुत बुरे असरात भी हो सकते हैं।
मैं ज़्यादा लिख या कह नहीं सकता। आप तसव्वुर कर सकती हैं कि मेरी रूह में क्या है। मेरी बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि मैं दोबारा आपसे बात कर सकूं और आपको देख सकूं, लेकिन मैं नहीं जानता क्या करूं। जो शख्स आपसे दोस्ती कर चुका हो उसके लिए मुमकिन नहीं कि वो आपके बगैर जी सके। बराए करम मैंने जो लिखा है इसके लिए मुझे माफ़ फरमाइए। ये ख़त अलामा मोहम्मद इकबाल के ईमा वेगी नास्ट के नाम जर्मन ज़ुबान में लिखे गए मुतअद्दिद ख़तूत में से एक है। ईमा से इकबाल की मुलाकात दरियाए नेकर के किनारे वाक़े सर सब्ज़ शादाब मनाज़िर से मालामाल कस्बे हाइडलबर्ग में हुई थी। एक तो माहौल रुमान परवर, ऊपर से इकबाल भरपूर जवानी के आलम में और फिर हसीन व जमील ईमा। हैरत की बात यह नहीं कि एक हिंदुस्तानी शायर का दिल उन पर आ गया, ना आता तो हैरत होती। इकबाल की एक नज़म एक शाम दरियाए नेकर हाइडलबर्ग के किनारे पर से उनके जज्बात का अंदाज़ा होता है। खामोश है चांदनी कमर की, शाखें हैं खामोश हर शजर की, वादी के नवा फरोश खामोश, कोहसार के सब्ज पोश खामोश, फितरत बेहोश हो गई है, आगोश में शब के सो गई है, कुछ ऐसा सुकूत का फसूं है, नेकर का खराम भी सुकून है। ऐ दिल तू भी खामोश हो जा, आगोश में गम को लेके सो जा। इकबाल के दिल में ईमा का क्या मुकाम था और उनके ईमा से ताल्लुकात की नौइयत क्या थी, इसका कुछ कुछ अंदाज़ा इस ख़त से भी लगाया जा सकता है। बराए करम अपने इस दोस्त को मत भूलिए जो आपको हमेशा अपने दिल में रखता है और जो आपको कभी फरामोश नहीं कर सकता।
हाइडलबर्ग में मेरा क़याम एक खूबसूरत ख्वाब सा लगता है और मैं इस ख्वाब को दोहराना चाहता हूँ। क्या ये मुमकिन है? आप खूब जानती हैं। इन खतूत से इकबाल के उस रिवायती तसव्वुर से बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर हमारे सामने आती है जो हम शुरू हुई से निसाबी किताबों और योम इकबाल पर की गई तकारीर में देखते रहे हैं। इन खतूत में इकबाल हकीमुल उम्मत और मुफक्कर Pakistan कम और जज्बात से मगलूब नौजवान ज़्यादा नज़र आते हैं। 21 जनवरी 1908 को उन्होंने लंदन से ईमा के नाम ख़त में लिखा, मैं ये समझा कि आप मेरे साथ मज़ीद ख़त व किताबत नहीं करना चाहती और इस बात से मुझे बड़ा दुख हुआ। अब फिर आपका ख़त मौसूल हुआ है जिससे मुझे बड़ी मुसर्रत हुई है। मैं हमेशा आपके बारे में सोचता रहता हूँ और मेरा दिल हमेशा बड़े खूबसूरत ख्यालों से मामूर रहता है। एक शरारे से शोला उठता है और एक शोले से एक बड़ा अलाव रोशन हो जाता है। लेकिन आप सर्द महर हैं, गफलत शियार हैं। आप जो जी में आए कीजिए, मैं कुछ नहीं कहूँगा, हमेशा साबिर व शाकिर रहूँगा। इकबाल उस वक्त न सिर्फ शादीशुदा थे बल्कि दो बच्चों के बाप भी बन चुके थे। ये अलग बात कि 18 बरस की उम्र में वालदैन की पसंद से करीम बीबी से होने वाली इस शादी से वो सख्त नाखुश थे। एक ख़त में उन्होंने लिखा, मैंने वालिद साहब को लिख दिया है कि उन्हें मेरी शादी तय करने का कोई हक नहीं था, खसूसन जबकि मैंने पहले ही इस किस्म के किसी बंधन में गिरफ्तार होने से इनकार कर दिया था। मैं उसकी कफालत के लिए तैयार हूँ, लेकिन उसको साथ रखकर अपनी ज़िंदगी को अजाब बना लेने के बिल्कुल तैयार नहीं हूँ। एक इंसान की हैसियत से मुझे भी खुश रहने का हक हासिल है। अगर समाज या कुदरत मुझे ये हक देने से इनकार करते हैं तो मैं दोनों का बागी हूँ। अब सिर्फ एक ही तदबीर है कि मैं हमेशा के लिए इस बदबख्त मुल्क से चला जाऊं या फिर शराब में पनाह लूं, जिससे खुदकुशी आसान हो जाती है। बरतानिया पहुंचकर मशरिक की पुरअसरारियत से मामूर और गैर मामूली हद तक ज़हीन और फतीन इकबाल ने ख़वातीन की तवज्जो मकनातीस की तरफ अपनी तरफ खींच ली थी। उस वक्त तक उनका कलाम शुमाली हिंदुस्तान के गोशे गोशे में मारूफ हो चुका था और लोग गलियों में इसे गाते फिरते थे और इस शोहरत के कुछ कुछ चर्चे इंग्लिस्तान में भी पहुंच चुके थे। उनसे मुतासिर होने वाली इन्हीं ख़वातीन में से एक अतिया फैज़ी थीं, जिन्होंने एक किताब में इकबाल के उस दौर पर रोशनी डाली है। अतिया फैज़ी बम्बई के एक मुतमव्वल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं। उनके वालिद हसन अफंदी बड़े ताजर थे जो दूसरे ममालिक का सफ़र करते रहते थे। वो रोशन ख्याल थे और उन्होंने ना सिर्फ अपनी बेटियों को आला तालीम दिलवाई बल्कि उन पर पर्दा करने का दबाव भी नहीं डाला।
उस वक्त के घुटे हुए हिंदुस्तानी मुआशरे में ये बात अनोखी थी कि एक खातून जो ना सिर्फ बेहद पढ़ी लिखी है बल्कि मर्दों की महफिल में बैठकर उनसे बराबरी की सतह पर मुकालमा कर सकती है। यही वजह है कि अतिया ने इकबाल के अलावा शिबली नोमानी को भी मुतासर किया, जिसकी तफसील शिबली की हयात मुआशका में मिल जाती है। बाज़ लोगों ने ख्याल ज़ाहिर किया है कि शायद इकबाल अतिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए थे, लेकिन हमारे ख्याल में उनकी अतिया से दोस्ती फ़िक्री सतह पर थी। अतिया के नाम लिखे गए खतूत का अगर ईमा के नाम लिखे गए खतूत से मुवाजना किया जाए तो फ़र्क रात और दिन की तरह वाज़ेह है। इकबाल ने खुद ही एक जगह लिखा है कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। चुनाचे जर्मनी में उनकी दुआ बारियाब हुई और ग़ालिबन ईमा की सूरत में उन्हें वो नगी मिल गया जिसकी उन्हें तलाश थी। ईमा उनतीस साल इकबाल से उम्र में दो बरस छोटी लेकिन कद में एक इंच लंबी थी। उनकी सिर्फ एक तस्वीर हमारी नज़र से गुजरी है जिसमें उनकी आंखों से वही शरीर तबस्सुम झलक रहा है जिसका जिक्र इकबाल ने उसी दौर की एक गैर मतबूआ और नामुकम्मल नज़म गुमशुदा दस्ताना में किया है। ईमा की मादरी ज़ुबान जर्मन थी, लेकिन वो यूनानी और फ्रांसीसी से भी खूब वाकिफ़ थीं। इसके अलावा वो फ़लसफ़े और शायरी से भी ख़ास शगफ रखती थीं और यही उनके और इकबाल के दरमियान वजह इश्तराक भी था। इकबाल के खतूत से ये भी पता चलता है कि उन्होंने ईमा के साथ मिलकर मशहूर जर्मन शायर गोइटे को भी सबकन सबकन पढ़ा था। यूनिवर्सिटी से फ़ारिग तहसील होने के बाद ईमा ने एक बोर्डिंग हाउस में मुलाजमत इख्तियार कर ली, जहां वो बैनुल अक़वामी तुलबा को जर्मन ज़बान सिखाती थीं और इसके बदले में उन्हें मुफ्त क़याम और ताम फराहम किया जाता था। इकबाल ने किसी ज़माने में लिखा था कि मैंने ए इकबाल यूरोप में उसे ढूंढा अबस, बात जो हिंदुस्तान के माँ सीमाओं में थी, लेकिन ये बात इंग्लिस्तान की हद तक दुरुस्त थी। जर्मनी पहुंचकर उनका ख्याल बदल गया। एक ख़त में वो लिखते हैं कि अंग्रेज़ औरत में वो निसाइयत और बेसाख्तगी नहीं जो जर्मन औरत में है। जर्मन औरत एशियाई औरत से मिलती जुलती है, इसमें मोहब्बत की गर्मी है। अंग्रेज़ औरत में ये गर्मी नहीं। अंग्रेज़ औरत घरेलू ज़िंदगी और उसकी बंदिशों की इस तरह शैदा नहीं जिस तरह जर्मन औरत है। ईमा से मुलाकात के 24 बरस बाद 1931 में गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के लिए जब इकबाल लंदन गए तो उस वक्त भी उन्होंने जर्मनी जाकर ईमा से मिलने की कोशिश की थी, लेकिन उस वक्त तक पुलों के नीचे से बहुत सा पानी बह चुका था। इकबाल ने मज़ीद दो शादियां कर ली थी और उनके बच्चे जवान हो गए थे, इसलिए ये मुलाकात नहीं हो सकी। इकबाल ने बहुत पहले लिखा था, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। शायद ये उनकी सादगी ही थी कि हिंदुस्तान लौटने के बाद भी ईमा से मिलन के ख्वाब देखते रहे। हालांकि ये वो ज़माना था जब अभी हवाई सफ़र मुस्तकबिल में था और समंदर के रास्ते हिंदुस्तान से यूरोप जाने में महीनों लगा करते थे।
इन दोनों के दरमियान मुहावरतन नहीं बल्कि हकीकतन सात समंदर हायल थे। ईमा से इकबाल के ताल्लुक की बेल मुंडे नहीं चढ़ सकी, ताहम ईमा ने इकबाल की शायरी में वो कसक और दर्दमंदी पैदा कर दी जिससे उनकी शायरी इबारत है। उनके कलाम में कई नज़में ऐसी हैं जो उस दौर की यादगार हैं, जैसे हुस्न इश्क की गोद में बिल्ली देखकर, चांद और तारे, कली, विसाल, सलीमी, आशिक हरजाई, जलवाए हुस्न, अख्तर सुबह, तन्हाई और दीगर कई नज़में शामिल हैं जिन पर ईमा से ताल्लुक की गहरी छाप नजर आती है। इकबाल और ईमा का मिलाप नहीं हो सका, लेकिन उर्दू दुनिया को फिर भी ईमा का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उनकी बदौलत उर्दू को चंद लाजवाल रोमानवी नज़में मिल गईं। बॉलीवुड स्टार और बीजेपी रहनुमा मिथुन चक्रवर्ती के खिलाफ अब तक पुलिस में तीन शिकायत दर्ज हो चुकी हैं। कुछ दिन पहले इंडियन रियासत मगरबी बंगाल में बीजेपी के एक इजलास में तकरीर के दौरान उन्होंने कहा कि उन्हें काट कर ज़मीन में गाड़ दो। मिथुन ने यह वाज़ेह नहीं किया कि उन्होंने किसको काटने का कहा, लेकिन इससे पहले एक जुमले में मिथुन हिंदुओं और मुसलमानों की बात कर रहे थे। मिथुन चक्रवर्ती ने यह तकरीर गुज़िश्ता हफ्ते बीजेपी के रियासती सदर के सरकर्दा लीडरों की मौजूदगी में मेंबरान की भर्ती मुहिम में की थी। मिथुन की तकरीर के खिलाफ पीर को दो एफ आई आर दर्ज की गई थी और मुकामी लोगों ने मंगल को कोलकाता पुलिस स्टेशन में भी एक तहरीरी शिकायत दर्ज कराई है। अपनी तकरीर में मिथुन चक्रवर्ती ने गुज़िश्ता लोकसभा इंतखाबात में मगरबी बंगाल में पार्टी के ख़राब नताइज के बारे में बात करना शुरू की। इसके बाद उन्होंने कहा कि यहाँ जल्द हमारा राज होगा, जो कुछ भी करना होगा हम करेंगे। मैं वज़ीर दाखिला के सामने कह रहा हूँ कि जो भी करना होगा। इन तमाम चीज़ों को करने में बहुत से मानी पोशीदा हो सकते हैं।
मैं होम मिनिस्टर साहब के सामने बोल रहा हूं, कुछ भी, कुछ भी के अंदर बहुत सारे मतलब छुपा हुआ है।
वाज़ेह रहे कि मगरबी बंगाल में आइंदा असम्बली इंतखाबात सन 2026 में होने वाले हैं। इसके बाद मिथुन चक्रवर्ती ने किसी सियाक व सबाक या किसी का नाम लिए बगैर अपनी बात जारी रखी। उनका कहना था, देखो यहाँ हमारे एक लीडर ने कहा कि हम 70% मुसलमान और 30% हिंदू हैं और हम उन्हें काट कर भागीरथी में बहा देंगे। मेरा ख्याल था कि वज़ीर आला ऐसा कुछ कहेंगे कि आप ऐसी बातें ना करें, मगर यहाँ तो किसी ने कुछ नहीं कहा। मिथुन चक्रवर्ती ने मजीद कहा कि एक दिन आएगा जब हम आपको भागीरथी में नहीं काटेंगे। भागीरथी हमारी माँ है, मैं तो तुम्हें ज़मीन के अंदर गाड़ दूंगा।
देखिए, हमारे यहाँ एक लीडर बोलता है कि हम सत्तर परसेंट मुस्लिम हैं, तीस परसेंट हिंदू, हम इनको काट के भागीरथी में बहा देंगे। हमने सोचा चीफ मिनिस्टर कुछ तो बोलेगा कि ऐसी बात मत करो, किसी ने कुछ नहीं कहा।
लेकिन हम चीफ मिनिस्टर नहीं है, लेकिन हम तो बोलेंगे तुम काट के भागीरथी में फेंक दोगे, लेकिन एक दिन आएगा जब हम तुमको काट के भागीरथी में नहीं, तो भागीरथी हमारी माँ है, पुण्य माँ है, तुमको तुम्हारी जमीन के अंदर तुमको फेंकेंगे उधर।
इस मौके पर हुजूम ने भी पुरजोश अंदाज में उनकी इस बात का जवाब नारों से दिया और वज़ीर दाखिला अमित शाह जो वहां मौजूद थे को भी मुस्कुराते हुए देखा गया है।
इसीलिए बार बार कह रहा हूं, हम कुछ भी करेंगे, कुछ भी, हमको वो, वो कार्यकर्ता चाहिए।
वाज़ेह रहे कि कांग्रेस के लीडर हुमायूं कबीर ने लोकसभा इंतखाबात से कबल एक ऐसी ही तकरीर की थी। बीजेपी का दावा है कि इस मामले की इतला इलेक्शन कमीशन को शिकायत की शक्ल में दी गई थी। इंडिया के इलेक्शन कमीशन ने उस तकरीर पर कांग्रेस लीडर हुमायूं कबीर को शोकाज नोटिस जारी किया था। एम्स्टर्डम में इसराइली फुटबॉल शायकीन पर पुरतशद्दुद हमलों के बाद नीदरलैंड के बादशाह का कहना है कि उनके मुल्क में रहने वाले यहूदियों को खुद को महफूज महसूस करना चाहिए। विलियम अलेक्जेंडर ने कहा कि हमारी तारीख ने हमें सिखाया है कि किस तरह धमकियां संगीन बन जाती हैं। उन्होंने मजीद कहा कि उनका मुल्क यहूद मुखालिफ रवैयों को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। नीदरलैंड के दारुल हुकूमत एम्स्टर्डम में इसराइली फुटबॉल शायकीन पर मुतअद्दिद हमले हुए हैं और पुलिस को उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए मुतअद्दिद मुकामात पर मुदाखलत करना पड़ी है। नीदरलैंड के वज़ीर आज़म ने इन यहूद मुखालिफ हमलों की मजम्मत की है, जबकि इसराइली फ़ौज ने इसे इसराइलियों के खिलाफ शदीद और पुरतशद्दुद वाक़यात करार दिया है। एम्स्टर्डम की मेयर और हुकाम का कहना है कि पुलिस की मौजूदगी के बावजूद इन हमलों में दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ इलाकों में मुतअद्दिद इसराइली शायकीन ज़ख्मी हुए हैं। एम्स्टर्डम पुलिस का कहना है कि उन्होंने इसराइली शायकीन पर होने वाले हमलों की तहकीकात शुरू कर दी हैं और बासठ अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। जुमेरात को एजेक्स और मकाबी तिल अबीब के दरमियान मैच से कबल एम्स्टर्डम के डैम स्क्वायर पर इसराइली फुटबॉल शायकीन और फ़लस्तीन के हामी मुजाहिरीन के दरमियान नाराबाजी हुई थी और इस दौरान पुलिस ने मुतअद्दिद गिरफ्तारियां भी की थी। ऐसी भी इतलात हैं कि इसराइली फुटबॉल शायकीन ने वहां पटाखे फोड़े और करीब ही एक सड़क पर फ़लस्तीन का झंडा भी नजर आतिश किया, लेकिन बदअमनी मैच ख़त्म होने के बाद मजीद बढ़ गई। पुलिस का कहना है कि ये वाज़ेह नहीं कि किन अफराद ने इन फसादात में हिस्सा लिया। ताहम उनकी जानिब से मुकामी मीडिया को बताया गया कि हमलों में मुलव्वस अफराद ने सियाह लिबास पहने हुए थे।
Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sairbeen.
ZBC Sairbeen.